दोस्तों, इस वीडियो में हम Car Insurance से रिलेटेड हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश करेंगे। अब काफ़ी बार क्या होता है, जब भी हमें अपनी गाड़ी का या अपनी बाइक का कोई भी, जब भी हमें इंश्योरेंस कराना होता है, हम सीधा सीधा एजेंट के पास जाते हैं, उसे बोलते हैं कि भाई पिछले वाला इंश्योरेंस ये था, वो भी आपसे कराया था, अब एक नया इंश्योरेंस कर दो। हमें कुछ नहीं पता कि हमारी गाड़ी की कितनी इंश्योर्ड डिक्लेयर्ड वैल्यू उसने रखी है, क्या क्या उसके अंदर उसने एड ऑन पॉइंट्स को रखे हैं, St Party Insurance क्या होता है, Rt Party Insurance क्या होता है, ये सेकंड पार्टी क्या होती है, ये हमें कुछ भी नहीं पता होता। बस हम उसके पास जाते हैं, एजेंट के पास जाते हैं, एजेंट अपना कट रख लेता है बीच में और आपको एक इंश्योरेंस करके दे देता है जिसका आपको अता नहीं पता नहीं कुछ भी नहीं पता होता, बस आपको ये है कि हाँ जी गाड़ी का इंश्योरेंस हो रखा है। लेकिन इस वीडियो में हम एक एक पॉइंट को समझेंगे कि भाई St Party Insurance क्या होता है, सेकंड पार्टी इंश्योरेंस क्या होता है, Rt Party Insurance क्या होता है। इसके अलावा आपने बहुत बार सुना होगा कि जी Zero Depreciation Insurance है, जिसे हम जीरो डेप्ट बोल देते हैं। ये Zero Depreciation Insurance क्या होता है, आरटीआई क्या होती है यानी रिटर्न टू इनवॉइस वैल्यू क्या होती है। इसके अलावा एक चीज होती है आईडीवी यानी इंश्योर्ड डिक्लेयर वैल्यू, ये क्या होती है। यहाँ मैंने सारा कुछ ना एक एक स्क्रीनशॉट लेकर के ये किसी भी मैंने ऑनलाइन वेबसाइट से उठा लिया। मैं ये नहीं, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि आप यहां से लो वहां से लो। इस वीडियो में हमारा मकसद ये रहेगा कि हमें ये सारी की सारी टर्म्स पता होनी चाहिए कि भाई आईडीवी क्या होती है। आपको जहां से लेना इंश्योरेंस आप वहां से लो, आपको एजेंट से लेना आप एजेंट से लो, अगर आप चाहते हो एजेंट को कट देना कोई दिक्कत नहीं, आप एजेंट से ले लो। आप ऑनलाइन लेना चाहते हो आप जहां से मर्जी लो। मैं इस वीडियो में ये बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा कि भाई ये वाला अच्छा है, उसका अच्छा है, फलाने का अच्छा है, ऐसा कुछ भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। हम पॉइंट्स पे बात करेंगे कि जी इंश्योर्ड डिक्लेयर वैल्यू क्या होती है, Zero Depreciation क्या होता है। ये देखो यहाँ पे मैंने सारे स्क्रीनशॉट लगाए, ये सारे एड ऑन्स हैं। देखो इसके अंदर एक Zero Depreciation हो गया, twenty four into seven road side assistance हो गया, कंज्यूमेबल्स क्या होते हैं, इंजन प्रोटेक्शन कवर क्या होते हैं, ये सारे एड ऑन्स क्या होते हैं, ये एक एक करके हम सब कुछ समझेंगे, बिल्कुल गहराई से समझेंगे। जब आपको चीज़ों का मतलब समझ आ जाएगा तो जब एजेंट से भी पॉलिसी कराओगे तो आपको पता नहीं लग जाएगा कि गाड़ी की वैल्यू उसने क्या रखी है, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर उसने कवर करके दी है। कल को गाड़ी ठुक गई, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी चोरी हो गई, या नेचुरल डिजास्टर की वजह से मान लो बाढ़ आ गई, गाड़ी तबाह हो गई, तो आपको तो पता होगा ना कि क्या चीज़ें आपकी गाड़ी के लिए कवर्ड हैं और क्या चीज़ें कवर्ड नहीं है। जब आपको इन टर्म्स के बारे में पता होगा तो इंश्योरेंस कहीं से मर्जी करवा लेना। अब समझते चलते हैं, सबसे पहले आता है Rt Party Insurance, ठीक है जी। अच्छा, इंडिया के अंदर आपको अगर चालान, देखो अदरवाइज आपका चालान कट जाएगा, ये सबको पता है कि Rt Party Insurance तो कम से कम आपके पास होना ही चाहिए। पुलिस वाले ये नहीं कहते कि आप St Party Insurance कराओ, at least Rt Party Insurance तो आपके पास होना ही चाहिए। सबसे सस्ता इंश्योरेंस होता है Rt Party Insurance। Rt Party Insurance का मतलब क्या है, अब गाड़ी के लिए, बाइक के लिए, दोनों के लिए सेम ही सारी की सारी चीज़ें, ठीक है जी। अब मान लो कि ये आपकी गाड़ी है, ठीक है, ये गाड़ी सड़क पर जा रही है और आपकी गाड़ी की वजह से सामने एक गाड़ी आ रही थी और आपने इस गाड़ी में दे के गाड़ी ठोक दी। अब जो गाड़ी का ड्राइवर था और गाड़ी सामने वाली बहुत भयंकर तरीके से डैमेज हो गई, ठीक है, और मान के चलो कि आपको भी चोट लगी और आपकी गाड़ी भी सत्यानाश हो गया, गाड़ी का एक तरह से अच्छी तरह डैमेज हो गई। लेकिन आपके पास सिर्फ और सिर्फ Rt Party Car Insurance था, यानी आपका जो भी नुकसान हुआ है, आपको जो भी चोट लगी है, जो कुछ भी हुआ है, इसका तो एक रुपया भी आपको नहीं मिलने वाला, सब कुछ आपको अपनी जेब से ही लगाना है। लेकिन आपके पास Rt Party Insurance है। Rt Party कौन है? ये सामने वाला जिसे आप नहीं जानते, वो Rt Party है।
इसका जो भी खर्चा होगा, इसका खुद का मेडिकल एक्सपेंस जो ड्राइवर था उसका मेडिकल एक्सपेंस, उसकी गाड़ी का जो भी सत्यानाश हुआ है, ये सारा का सारा पैसा आपकी इंश्योरेंस कंपनी इस बंदे को पे करेगी। इंश्योरेंस कंपनी जो होती है उसे हम सेकंड पार्टी बोल देते हैं, यानी सेकंड पार्टी इस Rd Party को पैसा पे करेगी। अब एक सवाल ये भी आता है कि इसने भी तो इंश्योरेंस करा रखा होगा, मान के चलो इसके पास अगर फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस है तो इसकी इंश्योरेंस कंपनी पैसा क्यों नहीं भरेगी, मेरे वाली इंश्योरेंस कंपनी ही पैसा क्यों भरेगी? क्योंकि बाबूजी गलती इस बंदे की है, या जिसकी मान के चलो ये गाड़ी अपनी है तो गाड़ी गलती अपनी है, इसलिए हमारी कंपनी इसको पैसा पे करेगी। ठीक है जी। अब दूसरा केस लेके चलते हैं। मान लो ये गाड़ी थी, अब अपने पास इस बार फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस है। फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस को ही हम comprehensive insurance भी बोल देते हैं। ठीक है, कई बार फ़र्स्ट पार्टी बोल देते हैं, कुछ लोग comprehensive insurance बोल देते हैं। ठीक है, इस, इस केस में भी यही हुआ कि गाड़ी चल रही थी, सामने से एक गाड़ी आई, इस बार भी हमारी गलती थी और गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, सामने वाली गाड़ी का भरपूर नुकसान हुआ, हमारी गाड़ी का भी भरपूर नुकसान हुआ, हमें भी चोट आई, सामने वाले को भी चोट आई। अब इस केस में गलती हमारी है, हमारे पास इस बार फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस भी है, तो इस केस में जो सेकंड पार्टी है यानी जो इंश्योरेंस कंपनी है वो इसको तो पैसा देगी ही देगी, Rd Party को तो पैसा देगी ही देगी, साथ में हमारी गाड़ी का और हमें जो भी चोट जो भी नुकसान पहुंचा है उसका भी पैसा हमें मिलेगा। ये इसका फायदा होता है फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस का। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर मान के चलो सौ रुपए का Rd Party insurance होता है, वैसे एक्चुअल वैल्यू जो भी गाड़ी की आपकी कितनी इंश्योर्ड डिक्लेयर वैल्यू है, मान के चलो कि अगर आप दस लाख रुपए गाड़ी का इंश्योरेंस कराते हो तो उस केस में पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये का इंश्योरेंस होएगा। मैं एक एग्जांपल से आपको समझा रहा हूँ, मान लो अगर Rd Party insurance सौ रुपये का हो रहा है तो ये मान के चलो कि दो सौ रुपये का फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस होता है। ठीक है जी। अब फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस जिसे comprehensive insurance भी कहते हैं, इसके अंदर ऐसा नहीं है कि आपने जी गाड़ी ठोक दी और आपका भी नुकसान हो गया, सामने वाला का भी नुकसान हो गया, तो हंड्रेड परसेंट जितना भी खर्चा आएगा इंश्योरेंस कंपनी देगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी टर्म्स एंड कंडीशन ये होती है कि जो मेटल के पार्ट का नुकसान होएगा उसका तो हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, लेकिन प्लास्टिक के पार्ट का जो भी नुकसान होएगा उसका सिर्फ पचास परसेंट ही मिलेगा। ऐसे ही मान लो ग्लास का जो भी नुकसान होएगा, शीशा वीशा, जैसे मान लो गाड़ी की विंडशील्ड टूट गई तो इसका भी सिर्फ पचास परसेंट ही पैसा मिलेगा, और रबड़ वगैरह मान लीजिए कोई टायर वायर का नुकसान होता है तो इस केस में भी पचास परसेंट ही आपको क्लेम मिलेगा। मान के चलो कि सौ रुपये का खर्चा है, टायर फट गया, सौ रुपये का टायर था तो पचास रुपये ही आपको मिलेगा। अब एक, एक सवाल ये भी आएगा, काफ़ी लोग कहेंगे कि भाई हमने तो ये सुना है कि जब भी गाड़ी का नुकसान होता है, गाड़ी ठुक जाती है, तो हमें कुछ नहीं करना होता है, एजेंसी में जाए गाड़ी खड़ी कर देते हैं, जो भी खर्चा होता है सारी इंश्योरेंस कंपनी ही पे करती है। बिल्कुल सही सुना। लेकिन comprehensive insurance के अंदर जब आप एक एड ऑन प्लान लेते हैं ना, एड ऑन प्लान जिसे Zero Depreciation बोला जाता है, जब आप उसे क्लेम उसे लेते हो अपने इंश्योरेंस के अंदर, तो ऐसा होता है कि गाड़ी ठुक गई, जो कुछ भी हुआ आपने एजेंसी में जाके खड़ी कर दी और आपकी इंश्योरेंस कंपनी सारा का सारा पैसा पे करेगी। देखो यहाँ मैंने स्क्रीनशॉट लगा रखा है, ये पहला ऑप्शन है ना Zero Depreciation. जब आप इसे सेलेक्ट करोगे, जैसे मान के चलो अगर सौ रुपये का इंश्योरेंस Rd Party का हो रहा था तो मैंने आपको बताया कि दो सौ रुपये लगभग डबल डबल फ़र्स्ट पार्टी का इंश्योरेंस होता है। ऐसे ही मान लो बीस परसेंट और खर्चा मान लो तो साठ रुपये और मान लो, अगर आप दो सौ साठ रुपये खर्च करते हो तो आप Zero Depreciation वाले को भी क्लेम कर सकते हो। अब एक चीज़ ये मत कहना कि फिर ऐसा करते हैं ना, Rd Party ले लेते हैं साथ में Zero Depreciation ले लेंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। फ़र्स्ट पार्टी इंश्योरेंस वाला बंदा ही एड ऑन में Zero Depreciation को सेलेक्ट कर सकता है। आप ऐसा नहीं कह सकते एक काम करते हैं Third Party Insurance ले लेते हैं साथ में Zero Depreciation ले लेंगे, नहीं, First Party लेना ज़रूरी है Zero Depreciation एड ऑन को लेने के लिए। अब Zero Depreciation का मतलब क्या होता है, क्या इस केस में गाड़ी ठुक गई तो पूरी की पूरी एकदम अपनी जेब से कुछ नहीं भरना, भरना पड़ेगा। क्या भरना पड़ेगा? पहला तो फाइल चार्ज जो बेसिक है, जैसे बैंक में कभी लोन लेते हैं तो प्रोसेसिंग फीस होती है ना, वैसे इसका फाइल चार्ज है, ये आपको भरना पड़ेगा। दूसरा ये होता है कि मान लो गाड़ी की मरम्मत हो गई, ठीक है, गाड़ी पूरी बर्बाद हो चुकी थी, नए पार्ट्स कंपनी ने लगा दी। अब ये जो अबाड़ कबाड़ निकला है ना, कंपनी बोलती है कि भाई ये जो आपका अबाड़ कबाड़, कबाड़ का सामान जो अब कबाड़ी हो गया, ये आप बाजार में लेके जाओ और इसको बेचो। मान के चलो ये कंपनी कहेगी कि ये आराम से आपका जो है चार हज़ार रुपये का कबाड़, कबाड़ी के पास बिक जाएगा, तो ये कंपनी कहेगी कि ये चार हज़ार रुपये हमें दे के जाओ और ये अपनी सरदर्दी अपने साथ में लेके जाओ, ठीक है। तो इसे बोला जाता है सेल्वेज कॉस्ट, यानी कबाड़ की कॉस्ट, ये आपको पे करनी पड़ेगी और जो कबाड़ बचा है उसे आप ओपन मार्केट में सेल कर सकते हो, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा एक चीज़ और होती है, जो Zero Depreciation होता है ना, ये आप कभी भी ले नहीं सकते अगर आपकी गाड़ी पाँच साल से ज़्यादा पुरानी है। मान के चलो आपने गाड़ी ली, गाड़ी छः साल पुरानी है, आप इस पे Zero Depreciation नहीं ले सकते, कोई फ़ायदा नहीं, ले भी लोगे तब भी कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि आपको क्लेम मिलेगा ही नहीं, ठीक है जी। अच्छा, और मान के चलो कि आपकी गाड़ी पाँच साल से पहले है, पाँच साल से ज़्यादा पुरानी नहीं है, तो इस केस में आप साल भर में ज़्यादा से ज़्यादा दो बार ही Zero Depreciation का इंश्योरेंस क्लेम ले सकते हो। जैसे मान लो आज गाड़ी ठोक दी तो एक बार क्लेम ले लिया, मान लो Zero Depreciation, इसी साल में एक बार और गाड़ी ठुक गई तब भी Zero Depreciation के अंडर क्लेम मिल जाएगा, लेकिन तीसरी बार ठुकी तो फिर अपनी जेब से पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। तो साल भर में ज़्यादा से ज़्यादा हम दो बार ही Zero Depreciation की वो कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और होती है, ये जो कंज्यूमेबल कंज्यूमेबल पार्ट्स होते हैं ना, इसके पैसे भी आपको देने पड़ते हैं, भले ही आपके पास Zero Depreciation Insurance हो। अब कंज्यूमेबल पार्ट्स क्या होते हैं, मान लो गाड़ी ठुकी, गाड़ी का मोबिल निकल गया, गाड़ी में से कूलेंट में से जो भी जो कंज्यूम करने नट बोल्ट सब सब निकल गए मान लो, लेकिन ये जो पार्ट्स डलेंगे ना, जैसे लुब्रिकेंट्स, कूलेंट, ब्रेक ऑयल, ठीक है, नट बोल्ट, ये सारे की सारी चीज़ों के जो खर्चे हैं ये आपको देने पड़ेंगे क्योंकि ये गाड़ी कंज्यूम कर रही है। अगर आप चाहते हो कि ये भी मैं अपनी जेब से नहीं भरना चाहता तो इसमें एक और ऑप्शन दिख रहा है आपको एड ऑन में कंज्यूमरेबल्स का, इसे भी आप सेलेक्ट कर लो। तो अभी तक अगर हम दो सौ साठ रुपये का प्रीमियम भर रहे थे तो अब दो सौ अस्सी रुपये का प्रीमियम हो जाएगा। तो जैसे जैसे आप एड ऑन को सेलेक्ट करते जाओगे फीचर्स को, तो आपका बस प्रीमियम बढ़ता चला जाएगा, बस आपके फीचर्स जो हैं वो एक तरह से बढ़ते चले जाएंगे, आपको अपनी जेब से कुछ भी पैसा नहीं देना होगा। एक चीज़ और होती है रिटर्न टू इनवॉइस। कई बार क्या होता है, आपने मान लो ये रिटर्न टू इनवॉइस, ये भी एक एड ऑन है जो यहाँ मेंशन नहीं है, इसे आप यही मान लो कि एक एड ऑन है, ठीक है। आपने मान लो रिटर्न टू इनवॉइस का एड ऑन ले लिया, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी का सत्यानाश हो गया, ठीक है जी, गाड़ी इतनी बुरी तरह से ठुकी कि अब अगर मान लो इसके पार्ट्स एक एक करके बदले जाए ना, तो उसकी कॉस्ट नई गाड़ी की कॉस्ट से भी महंगी पड़ेगी। तो कई बार एजेंसी या कंपनी, इंश्योरेंस कंपनी ये कहती है कि गाड़ी खत्म ही हो गई है, आप एक अगर आपके पास रिटर्न टू इनवॉइस है ना, तो मान लो आपने सात लाख रुपये का इंश्योरेंस लिया था, तो कंपनी पूरा का पूरा टोटल कॉस्ट डाल देती है, यानी गाड़ी एक तरह से ख़त्म ही होगी तो पूरे के पूरे सात लाख रुपए आपके अकाउंट में कंपनी दे देती है कि ठीक है भाई अब गाड़ी ठीक नहीं हो सकती, गाड़ी खत्म ही होगी। तो आप अगर आपने रिटर्न टू इनवॉइस ले रखा है तो जो उसकी इनवॉइस वैल्यू है वो पूरा का पूरा पैसा आपको मिल जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, अब इसके बाद कुछ और एड ऑन फीचर्स हैं, वो एक बार हम देख लेते हैं। ये सारे एड ऑन फीचर्स हम St Party Insurance लेने के बाद ही ले सकते हैं। तो पहला हमने देख लिया Zero Depreciation, ठीक है जी, उसकी ये Zero Depreciation. अगला है twenty four into seven road side assistance, यानी मान लो हाईवे पे आपने इंश्योरेंस ले रखा है, गाड़ी खराब हो गई या कुछ भी हो गया, तो आप जब कंपनी इंश्योरेंस कंपनी को फ़ोन करोगे तो जो होता है ना टो करके ले जाने वाला व्हीकल, वो कंपनी आपके लिए भेज देगी, तो आप इजीली उसका यूज़ कर सकते हो अगर आपने twenty four into seven road side assistance ले रखा है। तो अब जब भी आप इंश्योरेंस लोगे तो देखते चलना कि कौन सा एड ऑन फीचर आपके काम का है और किस एड ऑन फीचर के आपको साल भर के कितने प्रीमियम भरने पड़ रहे हैं एक्स्ट्रा। देख लेना, अगर आपको लगता है कि ठीक है तो ऐड करा लेना, नहीं ठीक लगता तो जाने देना। बस हमारा मतलब ये है कि हमें बस पता होना चाहिए कि कौन सा कितना है, ठीक है जी। एक है इंजन, इंजन प्रोटेक्शन कवर। कई बार क्या होता है, जैसे हम नई गाड़ी लेते हैं तो तीन साल तक तो इंजन की जो प्रोटेक्शन होती है ना वो एजेंट, मान लो मैंने होंडाई की गाड़ी ली, ठीक है, तो होंडाई ये बोलेगी कि तीन साल तक तो आपका इंजन अगर ख़राब भी हो गया तो हमारी सरदर्दी हम बदल के देंगे। तो काफ़ी बार इंश्योरेंस ऐसे होते हैं जो इंजन की प्रोटेक्शन नहीं लेते, भले ही Zero Depreciation हो, लेकिन अगर इंजन खराब हो गया तो वो इंजन की सरदर्दी नहीं लेते, वो बोलते हैं कि एड ऑन लेना पड़ेगा आपको इंजन। तो ये ज़रूरी है, अगर दे रहा है St Party के अंदर ही आपकी इंश्योरेंस कंपनी तो अच्छी बात है, नहीं दे रही तो ये एड ऑन लेना तो ज़रूरी है, क्योंकि गाड़ी का मोटा मोटा खर्चा ही इंजन के ऊपर है, और हमेशा गाड़ी जब भिड़ती है तो आगे से ही भिड़ती है, सबसे पहले इंजन ही खत्म होता है, तो इंजन प्रोटेक्शन कवर तो लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है जी। इसके आगे कंज्यूमरेबल्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। की एंड लॉक रिप्लेसमेंट, मान लो कहीं गाड़ी की चाबी वाबी गुम हो गई आपसे तो फ़ोन करो, वो गाड़ी की जो नई चाबी बनेगी वो फ्री में आपकी बन जाएगी। इनवॉइस प्राइस कवर, वही ये आरटीआई हो गया, रिटर्न टू इनवॉइस यहाँ मेंशन था, मुझे लगा मेंशन है नहीं, ठीक है जी। एक टायर प्रोटेक्टर हो गया, गाड़ी का टायर फट गया, वो हो गया, वो हो गया, तो चेंज कर देंगे। लॉस ऑफ पर्सनल बिलोंगिंग्स, मान लो गाड़ी आ, में से आपके कुछ कीमती सामान चोरी हो गए तो उसका भी इंश्योरेंस है, बट कुछ मिलता तो है नहीं, ये फालतू के लेने की कोई जरूरत है नहीं। एक डेली अलाउंस है, मान लो गाड़ी ठुक गई, ठीक है जी, अब गाड़ी एजेंसी में खड़ी है, एजेंसी कह रही है कि एक महीना लगेगा कि आपकी गाड़ी एक महीने बाद ही ठीक होकर आपको मिलेगी। तो ऐसे में आप मान लो रोज़ ऑफिस जाते हो तो अब ऑफिस कैसे जाओगे, तो अपना ओला उबर करके जाओगे, तो बस इसकी पर्चियाँ इकट्ठे करते जाना, तो ये डेली अलाउंसेस में आपको मिलता जाएगा कि डेली आपके पाँच सौ रुपये मिलेंगे, आपको तीन सौ रुपये मिलेंगे, जो भी मिलेगा, तो वो डिपेंड करता है कि कितने का प्रीमियम है और कितना आपको वो बेनिफिट मिलेगा। तो इन केस अगर ऐसा होता है तो फिर आपको डेली अलाउंस मिलना शुरू हो जाएगा जितने टाइम तक गाड़ी एजेंसी में खड़ी है, ठीक है जी। तो बाकी ये सारी की सारी चीज़ें थी। एक लास्ट पॉइंट याद आता है नो क्लेम बोनस का। इसका मतलब ये है कि मान लो पाँच हज़ार रुपये का मैंने इंश्योरेंस करवाया, Car Insurance, ठीक है, पहले साल मान लो मैंने पाँच हज़ार का कराया, पहले साल मैंने कोई भी क्लेम नहीं लिया, गाड़ी एकदम स्मूथ चल रही थी, कुछ ना इसका एक्सीडेंट हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो अगले साल का ऑब्वियस सी बात है, अगर पहले साल का पाँच हज़ार गाड़ी की मान लो वैल्यू दस लाख रुपये है, ठीक है जी, और इंश्योरेंस हुआ पाँच लाख का, ठीक है जी, ओ सॉरी पाँच हज़ार रुपये का, अगले साल मतलब एज पर मोटर एक्ट वो ये बोला जाता है कि अगर पहले साल का आईडीवी मान लो 10 लाख रुपए आपने रखा है तो अगले साल की जो गाड़ी की वैल्यू है, यानी आईडीवी यानी इंश्योर्ड डिक्लेयर जो वैल्यू है, वो 10 परसेंट आपको कम करके ही दिखानी होगी। तो ऑब्वियसली बात है, अगले साल मैं यही दिखाऊंगा गाड़ी की वैल्यू नौ लाख रुपए है और मेरा प्रीमियम भी कितना हो जाएगा, मान के चलो पैंतालीस सौ रुपये हो गया। तो ऐसे में कंपनी ये बोलती है कि पहले साल आपने कोई भी क्लेम नहीं लिया तो हम आपको दस परसेंट नो क्लेम बोनस दे देंगे, यानी इसका दस परसेंट पाँच सौ रुपये की और छूट दे देंगे। तो पैंतालीस सौ तो वैसे ही बैठ रहा था तो मेरे को चार हज़ार रुपये पे करने होंगे। मान लो मैंने दूसरे साल भी कोई भी क्लेम नहीं लिया तो अगले साल मेरे को बीस परसेंट नो क्लेम बोनस मिल जाएगा, यानी मान के चलो अगले साल मेरा प्रीमियम अड़तीस सौ रुपये बन रहा था तो इसका बीस परसेंट यानी आठ सौ रुपये और कम हो जाएगा, तो मेरे को सिर्फ तीन हज़ार देने होंगे। तो ऐसे करके लगातार मान लो चार पाँच साल तक अगर मैं कोई भी क्लेम नहीं ले रहा तो मेरा नो क्लेम बोनस बढ़ता चला जाएगा। तीसरे साल मान लो पच्चीस परसेंट मिल जाएगा, चौथे साल पैंतीस परसेंट, और ज़्यादा से ज़्यादा नो क्लेम बोनस हम पचास परसेंट तक लेके जा सकते हैं, यानी जितने का प्रीमियम बनेगा उसका पचास परसेंट मेरा माफ़ हो जाएगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें थी। बाकी अगर आप एजेंट से लेना चाहो तो एजेंट से भी ले सकते हो इंश्योरेंस। बाकी अगर आप ऑनलाइन लेना चाहो, अगर आप चाहते हो कि एजेंट वेजेंट का कोई कट नहीं होना चाहिए, तो ऑनलाइन भी आप आसानी के साथ ले सकते हो, बहुत प्यार से मिल जाता है। अब आपको सारे के सारे पॉइंट्स तो समझ आ गए हैं, तो अगर आप नहीं चाहते एजेंट का उसका कमीशन देना तो ऑनलाइन भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आसानी से आप अपनी बाइक का, कार का इंश्योरेंस ले सकते हो। आपको सारी की सारी चीज़ें तो अब समझ आ ही चुकी हैं, ठीक है। बाकी उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.